हलो एब्रिवन, हमारे चैनल सिंपल नालेज में आपका स्वागत है सभी को काले घने और लंबे बाल बेहत पसंद होते हैं लेकिन बालों को लंबा और घना बनाने की प्रक्रिया बहुत ही कठी लगता है अमेरिकन अकेडमी की सोथ से पता चला है कि आपके बाल प्रतिमाः 0.5 इंच यानी 1.5 सेंटीमीटर और प्रतिवर्श 6 इंच यानी 15 सेंटीमीटर बढ़ है बाल बढ़ने की प्रक्रिया तब और कम हो जाती है जब हमारे बाल बहुत ज़ादा ज़ड़ते है बहुत सारे लोगों को इस बात की सिकायत होती है कि उनके बाल जल्दी क्यों नहीं बढ़ते है और बाल जल्दी लंबे करने के लिए वे कई बार अलग अलगता रखे हेर प्रोड़क्ट जैसे सैंपू, तेल आद इस्तेमाल करते है लेकिन इन चीजों का कुछ ज़्यादा असर नहीं पड़ता है उल्टा ये हमारे बाल को और कमजोर बना देते हैं इसके लिए हम अपने डायट में कुछ ऐसे खास चीजों का इस्तेमाल करके हमारी हेर ग्रोथ को सुड़क्षी दरख सकते हैं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और बगल में एक छोटी सी घंटी बनी रहती है उससे जरूर दबा दीजेगा जिससे हमारे सारे वीडियो आप तक आसानी से पहुश्च सकें और अगर subscribe किया है तो thank you पहला अंड़ अंड़े में प्रोटीन और बायोटीन दो ऐसे तत्थ होते हैं जो hair growth में मदद कर सकते हैं अंड़े में प्रोटीन और बायोटीन की मात्रा अधिक मात्रा में होती है National Health Institute के डेटा के अनुसार परियाप्त मात्रा में प्रोटीन का सेवन करने से बाल तेजी से बढ़ते हैं, बायोटीन हमारे हेया ग्रोथ के लिए बहुत जरूरी होता है, सोध के अनुसार अंडे जिंक, सिलेनियम और अने बालों के लिए स्वस्त पोशक तत्वे में से एक बहुत बढ़ा स्रूत है, ऐसे में लंबे काले घने बालों के लिए अंडा, चिकन, मचली, दाल, दूद और उससे बने उत्पाद में प्रचुर मातरा में प्रोटीन पाया जाता है, जिसे खाने से बालों की ग्रोथ अच्छी होती है, प्रोटीन नकेवल बालों की ग्रोथ को प्रमोट करता है, बल्कुने पोसर भी देता है, सूखे मेवे बालों की ग्रोथ के लिए सूखे मेवे बहुत ही लाफकारी है विटामिन B7 या बायोटिन सूखे मेवे में भरपूर मात्रा में पाया जाता है बालों को लंबा बनाने वाला यही एक जरूरी तत्तो है आप चाहे तो बादाम अखरोट और मुंखली खाकर इस आउस्यक्ता को पूरा कर सकते है वैसे बाजार में इसके सप्लिमेंट्स भी मौजूद है अखरोट बादाम जैसे फैटी एसिट से भरे खाद पदार्थों का सेवन करने से हमारे बाल मजबूत होते है अखरोट में सभी फैटी एसिट उचित मातर में पाए जाते है गाजर गाजर बालो के लिए बहुत ही फायदे मनसावित हो सकता है बालो के लिए पोसक तत्तों में गाजर का बहुत बड़ा योगदान है बालों की ग्रोथ के लिए प्रते एक दिन गाजर का जूस जरूर पीना चाहिए बालों में ग्रोइंग टीशू होते हैं और प्रते कोश्किया के विकास के लिए विटामिन एक याओ सेकता होती है और यह विटामिन गाजर में पाया जाता है गाजर बालों के विकास को बढ़ावन देता है और बालों को सुष्त रखता है बालों के ग्रोथ के लिए गाजर, गाजर का जूस या फिर गाजर से बने हुए खाद पदातों का इस्तेमाल जरूर करें खट्डे फल बिटामिन C ना केवल बालों के लिए जरूरी है, बलकि ये सरीर के लिए भी एक आवस्यक्तत्त है, ये कोलेजन के प्रोडक्शन को बढ़ाता है एक सोध के अनुसार, पर्याप्त मातर में खटे फलों का सेवन करने से हमारे सरीर में बिटामिन C की कमी पूरी होती है जिसके कारण हमारे बाल बेहत कोमल और लंबे हो सकते हैं अगर आप अपने बाल लंबे और घना करना चाहती हैं, तो अपनी डायेट में संत्रा, नीबू, किन्नी, ब्रोकली, आवला और दूसरे फलों को सामिल करके इस जरूरत को पूरा कर सकती है ब्लूबेरीज आक्सिडेंटिव एस्टरस को कम करने के लिए हमें एक एंटी आक्सिडेंट से भरपूर चीजों का सेवन करना चाहिए ब्लूबेरीज एंटी आक्सिडेंट जैसे विटामिन बी से भरपूर होती है इसलिए इसका सेवन बालों के लिए काफी लाफ दायक होता है पालक पालक बालों की ग्रोज के लिए बहुत ही लाफ कारी है पालक पोश्टिक तत्तों से भरपूर होता है इसका लोग सबजी बनाकर, पराठे बनाकर, पूरी बनाकर कई तरह से खाना पसंद करते हैं इसके साथ ही साथ इसका जूस पीना काफी फायदेमंद है बालो की ग्रोज के लिए पोशक तत्तो में पालक भहुत ही स्वास्थ बर्धक है पालक विटामिन A, विटामिन C और फोलिट से भरपूर होता है पोशक तत्तो से भरपूर पालक बालो को बढ़ाने के लिए बहुत ही फायदेमंद सावित हो सकता है ये सारे चीज जनरल है और ये स्वास्थ के लिए और बालो के लिए काफी लाब दायक है आप इसे अपने खाने में इस्तेमाल करके बालो को बढ़ा सकते हैं और काले और घने कर सकते हैं आप इसका इस्तेमाल जरूर करें लेकिन बस दो सेगेंड मुझे देखर हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दें हमारा वीडियो इंड तक देखने के लिए थैंक यू